नमस्कार दोस्तों, देखिए मित्रों, आज हम माध्यमिक शिक्षा बोर्ड की जो नाइन्थ क्लास की पुस्तक है सामाजिक विज्ञान की, उसमें ज्योग्राफी का ये फर्स्ट चैप्टर है। हालांकि इस बुक के अकॉर्डिंग ये बारहवां चैप्टर है, लेकिन ये ज्योग्राफी का इसमें फर्स्ट चैप्टर है। तो इसका फर्स्ट पार्ट हमने पढ़ लिया था जो हिमालय के बारे में था, पर्वतीय भाग के बारे में। और आज नेक्स्ट है जो कि मैदान से आगे है, बहुत महत्वपूर्ण चैप्टर चल रहा है, तो इसको अच्छे से सुनिएगा। और इसके साथ ही जो हमने लास्ट जो वीडियो पढ़ा इसमें से आपको उसमें से जवाब बताना है कि बनिहाल दर्रा जो है ये कौन से हिमालय का भाग है। बनिहाल दर्रा जो है ये कौन से हिमालय का भाग है, ये आपको कमेंट करके बताना है। और इसके साथ ही जो वीडियो अपलोड करने की स्पीड है, वीडियो बनाने की स्पीड है, वो हमने तेज कर दी है। आप भी अपनी गति को बहुत तेज बढ़ाइए, सारे वीडियो साथ साथ में देख लीजिए। जो अभी जैसे विद्यार्थी कई बार सोचते हैं कि एक बार अपलोड हो रहे हैं तो एक बार यहाँ होने दो, हम बाद में देख लेंगे, वो बाद कभी किसी का आता ही नहीं है। तो साथ साथ का देख लीजिए, आपका दिन में चार घंटे लगते हैं, पांच घंटे लगते हैं, साथ साथ में वीडियो को कंप्लीट करते जाइए। जो इंपॉर्टेंट मैटर आपको लाइन बताते हैं कि ये पॉइंट आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से महत्वपूर्ण है, उसको आप जो है एक बार पूरा वीडियो सुन लीजिए और बाद में आपके पास पुस्तक है या इसमें से तो आप उन महत्वपूर्ण लाइन को नोट कर सकते हैं। जो आपने पहले के कुछ अगर लिख रखा है और फिर यही चैप्टर अगर मान लीजिए रिपीट हो रहे हैं, थोड़ा मैटर ज्यादा है इनमें, तो इनको आप साथ साथ में वहां भी ऐड करते रहिए, तो दोबारा से लिखने की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। तो आज हम आगे पढ़ते हैं। तो हम उत्तर के विशाल मैदान के बारे में पढ़ रहे थे, तो इसका क्या था, सबसे पहला पॉइंट क्या है कि उत्तर के मैदान का महत्व क्या है कि कांप यानी नदी की जो बारीक मिट्टी से बनने के कारण यह अत्यधिक उपजाऊ मैदान है। अनेकों नदियों का जाल बिछा होने से जो पीने और सिंचाई के लिए प्रचुर जल उपलब्ध है। नदियों का उपयोग सस्ते यातायात साधन के रूप में किया जाता है। तो आपको बताया मैंने कि जैसे यहाँ नदियां जो है ये गंगा, यमुना और भी जो कई नदियां इनकी सहायक, तो वो उनकी चौड़ाई इतनी अधिक है कि आराम से वहां आवागमन हो सकता है। तो वहां इस रूप में भी एक सस्ते यातायात साधन के रूप में भी प्रयोग किया जाता है। समतल होने से सड़क व रेल मार्गों का सघन जाल है। हमारे देश के अधिकांश औद्योगिक, व्यापारिक व धार्मिक नगर यही है, जैसे दिल्ली, कानपुर, हरिद्वार, मथुरा, वाराणसी, अमृतसर, लखनऊ, आगरा, पटना, कोलकाता। तो ये सब जो हैं ये महत्वपूर्ण नदियां जो हैं उन्हीं के आसपास के क्षेत्र हैं, तो महत्वपूर्ण औद्योगिक नगर हैं वो भी यही है। अब आता है भौगोलिक वर्गीकरण। सबसे पहला है भाबर प्रदेश। अब ये भाबर, बांगर, ये सब चीजें हम पहले आठवीं क्लास में पढ़ चुके हैं।
भाबर प्रदेश, तो ये भौगोलिक वर्गीकरण है किसका? उत्तर के विशाल मैदान का। भाबर प्रदेश क्या होता है? शिवालिक के पर्वत पदीय क्षेत्र में सतलज नदी से तीस्ता नदी तक 8 से 16 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में इसका विस्तार है। सतलज नदी से तीस्ता नदी तक 8 से 16 किलोमीटर चौड़ी पट्टी में इसका विस्तार है। पर्वतीय क्षेत्र से निकलकर मैदानी क्षेत्र में प्रवेश करते ही ढाल के कम होने से नदियां भारी, तो भारी मात्रा में चट्टानों के टुकड़े इस पर्वत पद क्षेत्र में जमा कर देती है और इस क्षेत्र में अधिकांश नदियों का भूमिगत प्रवाह होता है। तो ये भाबर में अब ये कहां से है? सतलज नदी से तीस्ता नदी तक। देखिए जो सतलज नदी है, जैसे ये भारत है और इस तरह इधर आकर के ये आप देखेंगे ये बंगाल, ये बांग्लादेश हो जाएगा। तो ये सतलज नदी तो पंजाब से होकर के पाकिस्तान की तरफ जाती है, या पढ़ चुके हैं। तो वहां से लेकर के यानी पूरी तरह नॉर्थ पश्चिम की तरफ से पंजाब से इधर से निकल कर पाकिस्तान की तरफ जाती है सतलज नदी, वहां से लेकर के और तीस्ता नदी तक। तीस्ता नदी कहाँ है? आप जानते हैं सिक्किम जो है यहाँ पे सिक्किम और वेस्ट बंगाल है, पश्चिम बंगाल है, बांग्लादेश है, तो यहाँ की मेन नदी मानी जाती है तीस्ता नदी। तो ये जो क्षेत्र है इस प्रकार से, ये ये वाला इस प्रकार से जो 15 से 20 किलोमीटर की चौड़ाई में जो है, इसमें पत्थर के टुकड़े ज्यादा होते हैं। आपको याद करवाया था भाबर से भाटा याद रख लेना, कंकरीला जो मैदान टाइप होता है, क्योंकि ऊपर से पत्थर जो भी चट्टानों के टुकड़े हैं वो यहाँ जमा कर दिए जाते हैं। ढाल होता है तेज, यहाँ आके जमा हो जाते हैं। तो इस प्रकार से। और ये जो तीस्ता नदी है इसके बारे में एक दो फैक्ट और हैं कि इसको सिक्किम की और उत्तरी बंगाल की जो है जीवन रेखा भी कहा जाता है। तो इतनी महत्वपूर्ण नदी है। दार्जिलिंग है, दार्जिलिंग में से कौन सी नदी निकलती है? यही नदी निकलती है, तीस्ता नदी। इस प्रकार से ये आपका हो गया। अब आता है दूसरा है तराई प्रदेश। तराई प्रदेश भाबर के दक्षिण में मैदान का वह भाग है जहां भाबर प्रदेश का भूमिगत जल प्रवाह है पुनः धरातल पर प्रकट हो जाता है। जो भूमिगत जल धीरे धीरे जो भूमिगत हुआ पुनः आपको दिखने लग जाएगा। ढाल की न्यूनता व अनियमित जल प्रवाह के कारण यहाँ दलदल पाए जाते हैं। आपको मैंने क्या कैसे याद कराया था कि जैसे अपने घर बनाते हैं तो पानी की क्या करते हैं, मकान पे तराई करते हैं ईंटों पे, जब दीवारें बनती है तो तराई करने से क्या होता है, पानी ज्यादा इकट्ठा हो जाता है, तो वो ज्यादा इकट्ठा होने से दलदल टाइप पाए जाते हैं। इस प्रदेश में सघन वन, लंबी घासें जैसे कांस, हाथी घास आदि व हाथी व गेंडे जैसे विशालकाय वन्य जीव मिलते हैं।
तो ये आपको कहाँ मिलेंगे? इन तराई प्रदेशों में। अब आता है बांगर प्रदेश। प्राचीन तलछट से निर्मित उच्च मैदान बांगर कहलाते हैं, जहाँ नदियों के बाढ़ का जल नहीं पहुँच पाता। ये उत्तर प्रदेश के उत्तर पश्चिम भाग और उत्तराखंड में अधिक पाए जाते हैं। तो उत्तराखंड में अधिक पाए जाते हैं। ये बांगर प्रदेश हो गया, जो प्राचीन जो तलछट हो, अवसाद, मिट्टी, उससे निर्मित, और नई तलछट या नए अवसाद या नई मिट्टी से जो बने मैदान होते हैं उनको हम कहते हैं खादर प्रदेश। ये नई तलछट व कांप मिट्टी से बने हुए निचले मैदान हैं, जहाँ बाढ़ का पानी प्रतिवर्ष पहुंचकर मिट्टी की नई परत जमाता रहता है। ऐसे मैदानों को हम खादर कहते हैं। ये पूर्वी उत्तर प्रदेश, झारखंड, बिहार और वेस्ट बंगाल में अधिक है। तो आपने इनका सीक्वेंस देख लिया कि इस प्रकार से अगर ऊपर से नीचे भी आप देखेंगे तो सबसे ऊपर आपको दिखेगा भाबर प्रदेश। जैसे मान लीजिए ये भारत है और तो यहाँ जो मैदान आपको ये दिखेंगे, जैसे भाबर प्रदेश हो जाएगा पहले, भाबर प्रदेश हो गया। इस भाबर के दक्षिण में अब और कौन सा है जहाँ बाबर समाप्त हो जाएगा, उसके बाद आ जाएगा तराई। फिर कौन सा आपको मिलेगा? बांगर। और फिर आपको कौन सा मिलेगा? खादर। तो ये सीक्वेंस भी आपसे पूछ सकता है कि उत्तर से दक्षिण की तरफ इन मैदानों को बताइए। तो सबसे ऊपर बाबर, फिर आता है तराई, फिर नीचे बांगर और फिर है खादर। तो क्या बन गया ये? वैसे देखें तो सबसे ऊपर भा, फिर तय, भात, बाखा, ऐसे याद कर लीजिए, भात, बाखा। तो ये आपका खादर प्रदेश हो गया। इसके बाद में देखिए आता है थार का मरुस्थल। जलवायु परिवर्तन से निर्मित यह मरुस्थल अरावली पर्वत के पश्चिम व उत्तर पश्चिम में सिंधु के मैदान तक विस्तृत है। ये आप देख चुके हैं कि थार का मरुस्थल कहाँ पर है, अरावली पर्वत के पश्चिम में। तो मुख्य रूप से इसमें राजस्थान वाला जब आप पढ़ते हैं इस प्रकार से, जैसे राजस्थान है तो ये अरावली है, तो अरावली पर्वत के आपको पश्चिम में मिलेगा थार का मरुस्थल और उत्तर पश्चिम में सिंधु के मैदान तक, पाकिस्तान में भी है ये। यह लगभग 150 से 380 मीटर तक इसकी ऊंचाई है, 640 किलोमीटर ये लंबा है और 160 किलोमीटर जो है इसका विस्तार है, चौड़ाई है। तो यहाँ तेज हवाएँ बालू का स्तूपों और रेत के टीलों का निर्माण करती है। इन टीलों के मध्य वर्षा जल भर जाने से अस्थायी झीलें बन जाती हैं।
अब जैसे इन टीलों के मध्य जो है कई स्थानों पे थोड़ी सी मिट्टी पक्की होगी या कई स्थानों पे जो है अस्थायी झीलें बन जाती हैं, तो उनको टाट या रन कहते हैं। यहाँ सांबर, लूणकरणसर, डीडवाना, पंचपदरा आदि खारे पानी के मुख्य जिले हैं। इनसे नमक तैयार किया जाता है। भूगर्भ शास्त्रियों के अनुसार यह क्षेत्र पहले उपजाऊ भाग था। यहाँ बड़ी बड़ी नदियां बहती थी। यहाँ पर सरस्वती नदी के अवशेष मिलना इसका प्रमाण है। तो जब आप मैप से, गूगल मैप से, नासा से के माध्यम से जब आप ये देखते हो तो उसमें भूगर्भ शास्त्रियों को नदी के प्रमाण मिले हैं कि सरस्वती नदी बहती थी। बाद में पूरी तरह थार के मरुस्थल में भी ये जो है कन्वर्ट हो गया। तो ये आपका तीसरा कंप्लीट हो गया, इसके बारे में हमने पहले भी पढ़ा है। अब आता है प्रायद्वीपीय पठार। भारत के विशाल मैदान के दक्षिण में विस्तृत अति प्राचीन लावा निर्मित भूभाग है जो सात लाख वर्ग किलोमीटर में फैला है। मैदानी भाग जो है उत्तर भारत का विशाल मैदान, वो भी लगभग इतने ही वर्ग किलोमीटर में था। इसके तीन और समुद्र हैं और इस त्रिभुजाकार पठार का आधार उत्तर में विंध्याचल पर्वतमाला और शीर्ष दक्षिण में कुमारी अंतरीप है। उत्तर में विंध्याचल पर्वतमाला आ जाएगी और दक्षिण में कुमारी अंतरीप। दक्षिण पूर्वी राजस्थान की उच्च भूमि से कन्याकुमारी तक इसकी अधिकतम लंबाई 1800 किलोमीटर और अधिकतम चौड़ाई लगभग 1400 किलोमीटर है। तो दक्षिण पूर्वी राजस्थान की उच्च भूमि से, ये दक्षिण पूर्वी राजस्थान कौन सा, जो हाड़ौती प्रदेश है वो, तो वहां से उस उच्च भूमि से लेकर के कन्याकुमारी तक जो इसकी लंबाई है, लेंथ यूं इस प्रकार से है 1800 किलोमीटर और चौड़ाई जो है वो अधिकतम 1400 किलोमीटर है। इस पठार की औसत ऊंचाई समुद्र तल से 600 मीटर है। इसका विस्तार दक्षिण पूर्वी राजस्थान जो हाड़ौती वाला है, गुजरात, झारखंड, मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, उड़ीसा, महाराष्ट्र, आंध्रा, कर्नाटक, तमिलनाडु, केरल में आंशिक रूप से है। तो ये कल आपको जो है, जो लास्ट वीडियो था उसमें आपको मैप में दिखाया था कि कैसे कहाँ कहाँ है जो प्रायद्वीपीय पठार। प्रायद्वीपीय भारत को निम्न प्रकार से उपविभाजित किया जा सकता है। ये देखिए मित्रों, ये मैप है। तो ये जो दक्षिण का पठार है, ये इसी के बारे में हम पढ़ रहे हैं, प्रायद्वीपीय भारत। सबसे पहला आता है पश्चिमी घाट। दक्षिण के पठार का पश्चिमी किनारा पश्चिमी घाट के नाम से जाना जाता है। यह उत्तर में सह्याद्री और दक्षिण में नीलगिरी के नाम से जानते हैं। जो पश्चिमी घाट है तो उत्तर की साइड सह्याद्री, दक्षिण में नीलगिरी। इनका अरब सागर की ओर ढाल तीव्र और पूर्व की ओर धीमा ढाल होता है। अरब सागर की ओर ढाल जैसे ये इस प्रकार से है भारत जैसे, तो पश्चिमी किनारा जो है वो पश्चिमी घाट के रूप में जाना जाता है। उत्तर में सह्याद्री जो ये पहाड़ियां हैं, सह्याद्री पहाड़ियां, दक्षिण में नीलगिरी पहाड़ियां, तो ये सब पश्चिमी घाट की तरफ हैं। अरब सागर की ओर, अब इधर अरब सागर ही है भारत के पश्चिम में, तो इस तरफ जो है इनका ढाल जो है वो तेज होता है और पूर्व की ओर ढाल जो है वो धीमा है। लगभग हजार मीटर औसत ऊंचाई वाले सह्याद्री का ताप्ती घाट से कुमारी अंतरीप तक क्रमिक विस्तार है। इसमें भोर घाट, थाल घाट और पाल घाट आदि दर्रे हैं। दक्षिण में यह पूर्वी घाट से मिल गए हैं। इसकी सबसे ऊंची चोटी अनाईमुदी है। अनाईमुदी, अनाईमुड़ी इस तरह से लिखा मिलता है। तो ये आपका पश्चिमी घाट है। इसमें फिर से देख लीजिए कि कि उत्तर में जो है इसको सह्याद्री, दक्षिण में नीलगिरी के नाम से जानते हैं। अरब सागर की ओर ढाल तेज है और सह्याद्री जो पहाड़ियां हैं ताप्ती घाटी से कुमारी अंतरीप तक, इनका कुमारी अंतरीप बिल्कुल दक्षिण वाला भाग हो गया। इसमें भोरघाट, थालघाट, पालघाट ये सब दर्रों के नाम हैं इस क्षेत्र के पश्चिमी घाट के। दक्षिण में ये पूर्वी घाट से मिल जाते हैं, तो एक प्रकार से इनको जोड़ने का या विभाजित करने का काम भी करते हैं ये। पूर्वी घाट से पश्चिमी घाट, इसकी सबसे ऊंची चोटी है वो है अनाई मुड़ी, किसकी? पश्चिमी घाट की। अब इसके बाद में आता है पूर्वी घाट। यह घाट पश्चिमी घाट की अपेक्षा कम ऊंची, तट से काफी दूर स्थित और अक्रमिक है। यह घाट पूर्वी तट के समानांतर लगभग 800 किलोमीटर की लंबाई में फैले हुए हैं। यह उत्तर में महानदी की घाटी से दक्षिण में नीलगिरी पर्वत तक फैले हैं। पूर्व की ओर बहने वाली सभी नदियों ने पूर्वी घाट को काफी छिन्न बिछिन्न कर दिया है। इनकी औसत ऊंचाई 600 मीटर है। 1501 मीटर पूर्वी घाट की सबसे ऊंची चोटियां हैं। फिर इसके बाद में देखेगा आता है दक्षिणी पठार। तो यह अत्यंत प्राचीन दृढ़ भूभाग है। इसका निर्माण ज्वालामुखी उद्गार से निसृत लावा से हुआ है। उपजाऊ तथा काली मिट्टी युक्त यह पठारी भूभाग लगभग पांच लाख वर्ग किलोमीटर में विस्तृत है। इसमें दक्षिण पूर्वी राजस्थान, गुजरात, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, आंध्र, कर्नाटक के भाग सम्मिलित हैं। इसकी औसत ऊंचाई 600 मीटर। इस पठार का ढाल पूरब की ओर है, इसलिए इस पठार की अधिकांश नदियां पूरब की ओर बहती है। तो आप दक्षिण के पठार की तरफ जो भी नदियां निकलेगी आप देखेंगे कि ज्यादातर का जो ढाल है वो पूरब की तरफ है, वो बंगाल की खाड़ी में गिरेगी। इन नदियों ने इसे छोटे छोटे पठारों में विभक्त कर दिया है, जैसे छत्तीसगढ़, मैसूर का पठार, रॉयल सीमा का पठार, तेलंगाना का पठार आदि। ये आगे और आएंगे मैप में, और डिटेल में भी आएंगे ये। अभी नाइन्थ के है तो नाइन्थ में इतना है। अब आता है प्रायद्वीपीय पठार का महत्व। यहाँ प्रचुर खनिज भंडार पाए जाते हैं। काली मिट्टी कपास के उत्पादन के लिए लाभदायक है। सागवान, शीशम, चंदन वाले बहुमूल्य मानसूनी वन मिलते हैं। नदियों में जलप्रपात मिलते हैं जो जल विद्युत उत्पादन का आधार है। इस भाग में पचमढ़ी, महाबलेश्वर और उदगमंडलम, ऊटी आदि पर्यटन स्थल हैं।
तो ये इसके लाभ हैं, वान जो वनस्पतिक रूप से भी, पर्यटन स्थल भी हैं, खनिज भंडार भी हैं, समुद्र तटीय मैदान और द्वीप समूह हैं। तो दक्षिण के पठार के दोनों तरफ़ मैदान स्थित हैं। ये समुद्र तटीय मैदान दो भागों में विभक्त किए जाते हैं। ऐसे मैदान नदियों द्वारा या समुद्र की क्रिया से बने हैं। सबसे पहला है पश्चिमी तटीय समुद्री मैदान। खंबात की खाड़ी से प्रारंभ होकर कुमारी अंतरीप तक फैले इस समुद्र तटीय मैदान की औसत चौड़ाई चौसठ किलोमीटर है और अधिकतम ऊंचाई 180 मीटर है। इसकी लंबाई 1600 किलोमीटर है। यानी खंबात की खाड़ी से प्रारंभ होकर कुमारी अंतरीप तक फैले इस समुद्र तटीय मैदान की औसत चौड़ाई चौसठ किलोमीटर और अधिकतम ऊंचाई 180 मीटर और लंबाई है 1600 किलोमीटर। इस तटीय मैदान में तीव्रगामी छोटी नदियाँ बहती है। उत्तर में यह मैदान अधिक चौड़ा है। नर्मदा, ताप्ती, मंडवी आदि नदियाँ बहती है। इस तट के उत्तरी भाग को कोंकण और दक्षिणी भाग को मालाबार तट कहते हैं। नक्शे में आपने देखा होगा जो मैदानी है पश्चिम का। इसके प्रमुख बंदरगाह कांडला, मुंबई, मारमगोवा, कोचीन और मैंगलोर आदि हैं। इस पश्चिमी तटीय समुद्र मैदान के। इस मैदान में उत्तम जलवायु, उपजाऊ मिट्टी व व्यापार की सुविधाएँ होने से सघन जनसंख्या पाई जाती है। तो कौन से इस क्षेत्र के पश्चिमी तटीय समुद्र मैदान के कौन से प्रमुख बंदरगाह हैं? ये समुद्र के किनारे वाले भाग हैं सब। तो कौन कौन से बंदरगाह हैं, कौन सी नदियाँ बहती है, कितनी इनकी ऊंचाइयाँ हैं। अब आता है पूर्वी समुद्र तटीय मैदान। यह गंगा मुहाने से कुमारी अंतरीप तक फैला है। अब यह भारत है तो अभी किसकी बता रहा है? पूर्व साइड की, इस तरफ़ की। इसकी लंबाई 1500 किलोमीटर और चौड़ाई 16 से 480 किलोमीटर तक है। इस तट का उत्तरी भाग उत्तरी सरकार और दक्षिणी भाग कोरोमंडल तट कहलाता है। महानदी, कृष्णा, गोदावरी, कावेरी आदि यहाँ की प्रमुख नदियाँ हैं। अब आता है पूर्वी समुद्र तटीय मैदान। यह गंगा मुहाने से कुमारी अंतरीप तक फैला है। तो यह हो गया प्रमुख नदियाँ हैं। विशाखापट्टनम, चेन्नई, पारादीप और तूतीकोरिन यहाँ के प्रमुख बंदरगाह हैं। तो इस प्रकार से कई बार नाम लेके पूछ सकता है। जैसे पारादीप है तो ये ओडिशा, जैसे पहले ओडिशा कहते थे, उड़ीसा, अब ओडिशा कहते हैं। तो उड़ीसा का कौन सा बंदरगाह है मुख्य? पारादीप बंदरगाह है। ये कई बार एग्ज़ाम में पारादीप वाला तो कई बार पूछा जा चुका है। बाकी विशाखापट्टनम है, चेन्नई है, पारादीप है, तूतीकोरिन यहाँ के प्रमुख बंदरगाह हैं। किसके? पूर्वी समुद्र तटीय मैदान के। और प्रमुख झीलें कौन कौन सी है? चिल्का, पुलिकट और कोलेरू जिले हैं। तो ये चिल्का झील के बारे में उड़ीसा में, ये तो हमने पहले भी इस पर चर्चा की है पुरी के पास में।
इसके बाद आता है द्वीप समूह। भारत के पूर्वी और पश्चिमी तटों तथा अरब सागर और बंगाल की खाड़ी में हमारे अनेक द्वीप हैं। अधिकतर द्वीप समुद्र बंगाल की खाड़ी में है। प्रमुख द्वीप समूह अंडमान निकोबार, लक्षद्वीप, पंबन, हेयर, पारिकुत, श्रीहरिकोटा आदि। भारत का दक्षिणतम बिंदु जो है वो है इंदिरा पॉइंट, जो कि निकोबार द्वीप समूह में है। जब भारत का मैप देखेंगे, ये दक्षिण भाग है, इधर आप देखेंगे आपको ये इस तरह से यहाँ द्वीप दिखाई देंगे, इस तरह से ये। तो पूरे समूह को इसको अंडमान निकोबार द्वीप समूह कहा जाता है और इसमें भी निकोबार द्वीप समूह जो है इस प्रकार से यहाँ ये दक्षिण में आपको दिखाई देंगे। तो यहाँ इस प्रकार से दक्षिण में आपको दिखाई देगा इंदिरा पॉइंट। तो यह भारत का सबसे दक्षिणतम बिंदु है। अंडमान निकोबार द्वीप समूह यह कोलकाता से 1248 किलोमीटर दक्षिण में बंगाल की खाड़ी में स्थित है। इस द्वीप समूह में लगभग 205 द्वीप है। यहाँ के किनारों पर सुंदरी वृक्ष पाए जाते हैं। ये पूछ सकता है। मुख्य बड़े द्वीप है उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान, बारातंग और रूथलैंड है। निकोबार द्वीप अंडमान से 128 किलोमीटर दक्षिण में है। इसके उत्तर के द्वीप को कार निकोबार, मध्य को कामोरटा तथा तानकाडरी और दक्षिण को विशाल निकोबार कहा जाता है। इसमें अमीनी द्वीप और मिनिकोय द्वीप सम्मिलित हैं। तो ये इस प्रकार से आपसे ये चीजें पूछ सकता है। आगे की जो और कक्षाएं हैं उनमें आप इनको और डिटेल में पढ़ेंगे। तो इसमें इसमें उत्तर के द्वीप को कार निकोबार और मध्य को कामोरटा तथा तानकाडरी और दक्षिण को विशाल निकोबार कहा जाता है। ये निकोबार का बता रहा है कि जो निकोबार द्वीप है इसमें उत्तर के द्वीप को क्या कहते हैं, कार निकोबार, ये फिर मध्य वाले के नाम है, और दक्षिण को विशाल निकोबार कहा जाता है। जैसे अंडमान द्वीप है तो उत्तरी अंडमान, मध्य अंडमान, दक्षिणी अंडमान, बारातंग, रूथलैंड है, और इसी में है अमिनी द्वीप और मिनिकोई द्वीप। इसके बाद आता है लक्षद्वीप। अरब सागर में भारत के पश्चिमी तट के पास स्थित है। इसका शाब्दिक अर्थ एक लाख द्वीप है। यहाँ पर नारियल के वृक्ष बहुतायत में मिलते हैं। यह वास्तव में मूंगे के द्वीप हैं। तो अरब सागर जो है भारत के पश्चिमी तट के पास में है। आपने नक्शे में देखा होगा इसको। ये देखिए, ये जैसे मैप में आप देख सकते हैं, ये लक्षद्वीप है अरब सागर की तरफ। यहाँ ये ये जो है ये अंडमान निकोबार द्वीप समूह है। ये अंडमान वाले आ जाएंगे, ये निकोबार हैं, ये ऊपर वाले अंडमान हैं।
तो दोस्तों ये मेन मेन जो आपके पांच भाग है कि भारत को भौतिक प्रदेशों के रूप में कितने भागों में बांटा जा सकता है, तो वो भौगोलिक उनकी स्थिति के आधार पर पांच भागों में बांटा जा सकता है। ये पांच भाग ही हैं और तो हमने देख लिए कौन कौन से भाग हैं। उत्तर का जो पर्वतीय मैदान है, पर्वतीय मैदान के अंदर जो पर्वतीय मैदान है, जो पर्वतीय भाग है वो हो जाएगा। उत्तर का विशाल मैदान हो जाएगा। इसके अलावा थार का मरुस्थल है, प्रायद्वीपीय पठार है और ये जो तटीय मैदान और द्वीप समूह हैं। तो ये आपका होता है कंप्लीट। कई बार क्या होता है देखिए, कई जगह एक बच्चे ने पूछा भी था आप में से कि सर ग्यारहवीं वाली किताब में छह लिखे हुए हैं। वो कई बार क्या है, अब जैसे समुद्र तटीय मैदान है इसको अलग मान लेंगे, द्वीप समूह को अलग लिख देंगे तो छह हो गए। तो उस प्रकार से तो वो कोई ऐसी कोई बड़ी बात नहीं है, वो है यही, इन्हीं को जोड़ तोड़ करके छह कर देंगे या पांच कर देंगे, है यही। तो ये आपके कंप्लीट होते हैं। तो दोस्तों नेक्स्ट जो इसमें आपका टॉपिक है वो है राजस्थान के भौतिक प्रदेश। तो चूंकि भौतिक प्रदेश जो है ये पूरा अगले 30-35 मिनट का एक टॉपिक है, ये अलग से ही नेक्स्ट वीडियो के रूप में इसको बना देंगे। तो आज के वीडियो में हम इतना ही पढ़ेंगे ताकि नेक्स्ट में ये भौतिक प्रदेश राजस्थान वाला एक साथ कंप्लीट हो सके। कुछ फैक्ट इसमें नए हैं और अधिकतर आप पहले पढ़ चुके हैं, तो ये आपके लिए रिवीजन का काम करेगा। आपने पहले नोट्स बना रखे हैं, जैसे एट्थ क्लास के बनाए हों, अब इसमें आपको कुछ नया लगे तो उसके साथ में ऐड कर दो उसको, तो अलग से कोई लिखने की आवश्यकता नहीं है। तो आज के वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।